दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से फिल अगर अभी तक अपने मेने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी यहाँ पर दबा दीजिए जिससे आपको मेरी लेटेस्ट रिलीज तुरंत मिल जाए हाँ तो दोस्तो सबसे पहले हम एटीएफ को ओपन करेंगे उसको डबल किलिक करके रन देंगे दोस्तों यह वीडियो में बना रहा हूं लक्समन करके हमारे सब्क्राइबर है उनके लिए मैं बना रहा हूं उन्होंने अभी मुझे जो है इत्तिला दी कि मुझे एटीएफ का एरर आ रहा है कुछ कैसा सेटप मानना है उस बारे में आप मुझे बता दो तो मैं उसके बा इंस्टॉल ठीक है इसमें थोड़ा सेटप होने दो इसको ज़रा सा कि पोस्त कर देता हूं ताकि थोड़ा सा आगे तक में प्ले करूं ठीक हो गया पॉस्त प्ले हो गया वापस से तो होने दो इसको और लक्समन जी आपको इधर कमेंट कीजिए अगर आप यह वीडियो को देख रहे हो तो नीचे तो इसको होने दो यह हो रहा है थोड़ा टाइम लगेगा यह बोक्स का सेटप है दोस्तों बोक्स का तो आपना क्रेक वर्जन नहीं है बोक्स का सेटप में बता रहा हों के से मारना है तो देखो यहां पर फीनिश दिने के पाद है यहां पर डॉश्टॉप नोर्मली आइकोण दाइसमें है नी तो माइ Left मिलेगा माइ इसको राइट क्लिक करेंगे इसमें send to desktop create shortcut send to desktop create shortcut में जाएंगे तो desktop पर इसका icon आ जाएगा बार बार अंदर जाके खुलने की जरुबत नहीं है ठीके दोस्तो आ गया ठीके बिना box के यह चलेगा नहीं तो आप मैं इसको जो है box यहाँ पर लगाऊंगा ठीके मैं box लगा रहा हूँ आपको नजर नहीं आ रहा है लेकिन मैंने लगाया है box में ने जो है दोस्तो लगा दिया है ठीके वो found new hardware लिखा हुआ आ रहा है आपको नजर नहीं आ रहा है लेकिन आया हुआ हुआ है उदर पे right side में नीचे अगर हम देखे date के पास time के पास लड़ी के पास जो वीडियो बिलिंक हो रहा है उसके बाजू में यह मेरा देखो यहां पर next आ गया ठीके तो क्या करना है अपने को advance में जाना है install advance next में जाना है browse करना है अब इसके drivers आपको कहा मिलें के वहीं पर मिलेंगे जहां पर c में जहां पर यह c में बनाया इसमा setup मारने पर इसका setup जहां पर बनाया इसमा तो यह आपको दोस्तों जो है c में मिलेगा my computer ठीक है c drive advanced turbo flasher इसको open करेंगे plus बना पर इसमें driver ठीक है इसमें atf new driver atf new drivers पर क्लिक करके ok दे देंगे अब नेक्स्ट देना है अब ड्राइवर लेगा उसको ले लेने दो ठीक है ना तो देखो यह driver ले रहा है अब यह ड्राइवर ले रहा है अब ड्राइवर ले लेना दीजिए इसको इसका क्रेक दोस्तों अगर इसका क्रेक हना मैंने उसमें दाला हुआ है नोक्या का 206 नोक्या का 206 वाला जो फिलेशिंग के से मारना USB से उसका जो वीडियो बनाया है उसमें एड्वांस टर्बो फिलेशर का क्रेक का लिंक मैंने दिया हुआ है आपको चाहिए तो वहां से क्रेक आप ले सकते हो बरापन दोस्तों आप वीडियो पूरा दीखिए फिर सवाल कीजिएगा के सर nhất क्रेक कि यह तो उसमें आपको नोक्या का 206 वहाला में विडियो बनाया है उसमें क्रेक का लिंक दिया हुआ है जो के डॉक्टर मॉईज डॉक्टर मॉईज ने लिंक मुझे दी थी मैंने उनके नाम से वहाँ पर पोस्ट किया हुआ है ठीके दूस्तों ये हो गया फिनिश वापी से डाइवर मागे गया बोक्स के डाइवर ले रहा है अपर एक से ये कि aight इडवांस नेक्सट नेक्सट अई को इड़ाइवर ले लेने तो इसको अभी ब्राउज नहीं करना है क्योंकि एक बार हमने जो इसका ब्राउज कर दिया तो आप इस ब्राउज नहीं करना है खाली एडवांस में जाके नेक्स्ट दे देना है ठीक है तो यहां पर आपका जो है यूर नियुव हैडवेर रेजी टू यूज लिखा हुआ आ जाएगा अब इसको उपन करना है सांब लिखा दोस्तो एड़ी एडवांस टर्बो फ्रेशर को आपको फर्स टाइम अगर चालू करना है तो इंटरनेट लगा हुआ ज़रूरी है इंटरनेट लगा हुआ होना जरूरी है आपको इंटर्णेट चालू रखना पड़ेगा क्योंकि वो जो है फर्स टाइम आपका जो है पूनेट से कनेक्ट होके फिर ही आगे चलेगा सर्वर से उसको कनेक्ट होना पड़ेगा फर्स टाइम ठीक है टर्बो खुल गया नीचे ठीक है देखो एटी एफ नीच्ट रीक्वेस्ट असप्लिममंटरी एक्टिवेशन की प्लीज मेक्शिर यूआ नेक्ट दू इंटर्नेट वर आप तो यह देने का इंटर्नेट आपको फर्स टाइम एक ही पर चालू रखना है बार बार आप सौचो के कि मेरे को जितनी बर ब यह आपका उपन हो गया ठीक है इसका इंशालला हो सकेगा तो मैं आपको जो है 12.70 12.73 इसका लिंक में आपको जो है उसमें पेस्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूँँ आपको ठीक है ना तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो आप इसको प्लीज leg किजिए और सब्क्राइब कीजिए ठीक है ना तो आब आप इसका इसके कर सकते हो ते लिए सलाम आलेकों रहमतुलाहिव बरकातू हुआ